Question number 17 में हमें डाटा दिया about the weight of the students of Red Brick Public School और इसमें आगे लिखा है there are 18 student in the class 18 student है क्लास में ऐसे that weigh above the median weight जिनका वेट जो है ना मीडियन वेट से ज़्यादा है। 18 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका वेट मीडियन वेट से ज़्यादा है। और आगे लिखा है if there are no student with the same weight as the median weight और ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं है जिसका वेट मीडियन वेट के इक्वल हो। और हमसे पूछा है how many students weigh between 37 to 40 KG कि 37 टू 40 केजी के बीच में कितने स्टूडेंट्स होंगे? तो हम मान लेते हैं कि एक्स स्टूडेंट होंगे 37 टू 40 केजी के बीच में। अब जब बच्चा मीडियन निकालते हैं तो सबसे पहला स्टेप हमारा होता है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का, ठीक है? तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे होती है? सिक्स पहली वाली सेम रखते हैं देन सिक्स प्लस एट करते हैं फोर्टीन नेक्स्ट वाली ऐड करते जाते हैं ना, और fourteen plus seven next add करते जाओ तो twenty one twenty one plus ten thirty one और finally thirty one plus x और फिर हम क्या करते हैं, जो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स है उसका भी टोटल करते हैं, और उसको हम किससे डोनेट करते हैं? एन से। और एन किसके इक्वल आता है बच्चा? जो लास्ट वाली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है ना, उसके इक्वल आता है। तो एन जो है ना हमारा बच्चा, इधर क्या है? Thirty one plus x N निकालने के बाद हम फिर क्या करते हैं? हम निकालते हैं एन अपॉन टू ठीक है, जैसे कि एन अपॉन टू इधर क्या होगा? Thirty one plus x upon two और उसके बाद देखते हैं जो इसका आंसर आता है कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में एन अपॉन टू से बड़ा कौन सा है, ये देखते हैं और उससे हम मीडियन क्लास ढूंढते हैं। लेकिन हमें उस पर नहीं जाना, अब हमें इसी से ही हमारा आंसर मिलेगा। तो ध्यान से समझना बच्चा, एक्स की वैल्यू निकालने के लिए पहले आपको ये समझना होगा कि एन अपॉन टू क्या शो करता है हमें। एक तो एन अपॉन टू क्या काम करता है कि टोटल ऑफ़ फ्रीक्वेंसी को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। कि डिवाइड बाय टू का मतलब क्या है? टू इक्वल पार्ट्स। अगर मान लो दो इक्वल पार्ट्स करके 18 आ गया, जैसे कि इस क्वेश्चन में है 18 स्टूडेंट्स है, तो अगर 18 स्टूडेंट मीडियन से ज्यादा वाले हैं ना, तो 18 स्टूडेंट मीडियन से कम वाले भी होंगे ही। इस बात का माइंड में रख लो बच्चा। तो ये 18 हमें कैसे मिला है? ये वाला 18 और ये वाला 18, ये हमें टोटल जो n है ना, n को 2 से डिवाइड करके मिला, यानी कि n अपॉन टू की वैल्यू है ये जो 18 है। ध्यान रखना ये किसकी वैल्यू है? 18 students above the median weight, चाहे वो बिलो एग्जाम में अबव की जगह बिलो भी कर देना, तो ये वाले इस साइड वाला दे दे तो भी ये एन अपॉन टू की वैल्यू रहेगी, इस बात का ध्यान रखना। तो इसको हम इज इक्वल टू एटीन डाल देंगे और फिर x की वैल्यू निकाल लेंगे। अब देखो x क्रॉस मल्टीप्लाई कराओ इसको इसके साथ, तो क्या होगा बच्चा, मैं नीचे लिख रहा हूँ thirty one plus x is equal to two into eighteen और thirty one plus x is equal to thirty six, x is equal to thirty six minus thirty one, x is equal to five. Finally हमारा आंसर आ गया x is equal to five, यानी कि number of student between thirty seven to forty K G कितने हैं? 5 है। So option A five is our answer.